बच्चों को अगर किसी भी चीज़ में चीज़ दे दिया जाए तो वो बहुत ही मन से खाते हैं। तो चलिए आज हम बनाते हैं ऐसा नाश्ता जो कि बच्चे और हम सब की फेवरेट है। इसका नाम है Cheesy spinach suji balls. ये बॉल्स ऊपर से इतने क्रिस्पी होते हैं, अंदर से काफ़ी सॉफ्ट और माउथ मेल्टिंग होते हैं, जिसे अगर आप एक बार खा लेंगे ना तो बार बार बनाएँगे। और बच्चों को कुछ हेल्दी खिलाने का ये सबसे अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालते हैं 500 सौ पानी और पानी को यहाँ पर हम बिल्कुल अच्छे से बॉईल होने देंगे। जब तक कि पानी बॉईल नहीं होगा हम इसमें अभी कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए पानी अच्छे से बॉईल हो गया है और इसमें हम डालते हैं पालक की प्यूरी और साथ ही में इसमें अब हम डालेंगे 200 ग्राम सूजी। एक हाथ से हम सूजी डालते जाएँगे और दूसरे हाथ से हम चलाते जाएँगे। ऐसा करने से क्या होता है कि गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं और बहुत ही स्मूथ सा मिक्सचर बन के रेडी होता है। तो आप देख रहे हैं ना, जैसे ही मैंने सूजी डाला और कितने अच्छे से फूल गई है, काफ़ी पानी को अब्जॉर्व कर ली है। और इसी समय इसमें हम डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और साथ में यहाँ पर हम थोड़ा सा तेल डाल देते हैं, लगभग दो से तीन टेबलस्पून तेल डालेंगे और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम पर रखकर इसे हम कंटिन्यूस चलाते हुए मिक्स करेंगे। आपको चलाना बंद नहीं करना है, नहीं तो सूजी पैन के तले में चिपक जाती है। और आप सोच रहे होंगे कि मैंने पालक की प्यूरी कैसे बनाया है, तो इसके लिए मैंने पालक पनीर डोसा में बताया है कि कैसे ये पालक की प्यूरी बनानी है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए। वैसे मैं आपको वीडियो के लास्ट में ज़रूर बताऊँगी कि इस पालक की प्यूरी को कैसे बनाएंगे। तो ये देखिए कुक करते हुए कितना बढ़िया से ये मिक्सचर बन के रेडी हो गया है और ये पैन को भी छोड़ दिया है, पैन में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। हमें इसी तरीके से ये मिक्सचर चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए। और जैसे ये ठंडा होगा ना वैसे ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा, थिक हो जाएगा, बिल्कुल आटे की तरह हो जाएगा। तो इस समय हम फ्लेम को बंद करते हैं, इसे और कुक नहीं करेंगे। इसी स्टेज पर इसे हम छोड़ देते हैं। और चलिए अब हम फिलिंग के लिए चीज़ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ ली है, ये आप जितना ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, जितना फिलिंग में यूज़ करना चाहते हैं उस हिसाब से ले सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पे हाफ कप लिया है जिसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। वैसे मोज़रेला चीज़ डाइस्ड फॉर्म में भी मिलती है जिसे ग्रेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मेरे पास ब्लॉक था इसलिए मैंने इसे ग्रेट कर लिया है। और चलिए अब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और साथ ही में थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग भी डालेंगे जिससे कि टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। और सभी को बिल्कुल अच्छे से हम चीज़ के साथ मिक्स कर लेते हैं। वैसे तो चीज़ में थोड़ा नमक होता है इसलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और फिर से इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बस ये हमारी फिलिंग रेडी हो गई है, इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है। और हर्ब्स आप जो खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब हमें चीज़ को छोटे-छोटे पोर्शंस में डिवाइड करना है, तो हाथ में थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरीके से बॉल का शेप देंगे। तो जितने बड़े चीज़ बॉल्स बनाने हैं आप उस हिसाब से यहाँ पर चीज़ के बॉल्स बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ये छोटे-छोटे बॉल्स बना रही हूँ क्योंकि हम फिलिंग में यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा बड़े बॉल्स नहीं बनाने हैं। बस हाथ में इस तरीके से बांधते जाएंगे ना तो ऑटोमेटिक बॉल्स बनता जाएगा। इसमें मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है।
और इस तरीके से ये देखिए मैंने यहाँ पे टोटल मिक्सचर से 16 पीस बॉल बना के रेडी किया है। और चलिए अब हम चीज़ बॉल्स बनाने के लिए लेते हैं सूजी का मिक्सचर। तो यहाँ पे ये जो सूजी का मिक्सचर है इसे मैंने बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है। ध्यान रहे कि सूजी का मिक्सचर पूरी तरीके से ठंडा नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये काफ़ी ड्राई हो जाएगा, फिर ये इस तरीके से आटे की तरह नहीं बंधेगा। तो ये अभी हल्का गर्म है जिसे मैं ईजिली हाथ में हैंडल कर पा रही हूँ और आप देख रहे हैं ना ये कितना सॉफ्ट है। तो इस तरीके से हम हाथ के ऊपर इसे स्प्रेड करेंगे। जैसे हम कुछ भी फिलिंग करने के लिए हाथ से इस तरीके से स्प्रेड करते हैं, सेम उसी तरीके से हमें इसे स्प्रेड करना है और बीच में हम रखते हैं एक चीज़ बॉल। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने छोटे साइज़ का चीज़ बॉल रखा है, इसलिए आसानी से कवर हो जा रहा है। अगर चीज़ वाले बॉल्स आप ज़्यादा बड़े बनाएंगे तो यहाँ पे फिलिंग करना डिफ़िकल्ट होगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने पूरे चीज़ को कवर कर दिया है और ये कितना अच्छा स्मूथ सा बॉल बन के रेडी हो गया है। बहुत ही आसान सा तरीका है। चलिए हम दूसरा बॉल भी देखते हैं। सिंपली इसी तरीके से हमें थोड़ा सा पोर्शन लेना है, हाथ में लेके इस तरीके से फ्लैट करेंगे और बहुत ज़्यादा पतला हमें फ्लैट नहीं करना है। बीच में हम रखते हैं एक चीज़ बॉल और चारों ओर से इस तरीके से सील कर लेंगे। ये आपस में ऑटोमेटिक स्टिक हो जाएगा, कुछ भी हमें यहाँ लगाने की ज़रूरत नहीं है। और ये इस तरीके से हाथ में हम लेकर बॉल का शेप दे देंगे। तो बहुत ही ईजी है इसे बनाना। कोई भी बिगनर हो जो अभी नया नया कुकिंग करना स्टार्ट किया है तो उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है, इसे आसानी से बना सकते हैं और लोगों को इम्प्रेस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने टोटल मिक्सर से 25 पीस बॉल्स बना के रेडी कर लिए हैं और ये कितने हरे भरे दिख रहे हैं, लग ही नहीं रहा कि सूजी के बने हैं। और चलिए इसके ऊपर हम करेंगे एक क्रिस्पी क्रंची सी कोटिंग जिससे कि खाने में और भी टेस्टी लगेगा। तो कोटिंग करने के लिए हम बोल में डालते हैं मैदा और जितना मैंने मैदा लिया है सेम क्वान्टिटी में ही हम कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर लेंगे। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और साथ में थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और धीरे धीरे करते हुए पानी डालकर इसका हम स्मूथ सा पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे जिससे कि बैटर में गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और बहुत ही स्मूथ बैटर बन के रेडी होगा। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पे जो बैटर है अभी काफ़ी गाढ़ा है, थिक है और लेकिन काफ़ी स्मूथ सा दिख रहा है। तो इसी समय इसमें हम दो चम्मच पानी और डालेंगे और इसे हम थोड़ा सा पतला रखेंगे। तो इस तरीके से हमें बिल्कुल पतला स्लरी ही बनाना है। आप देख रहे हैं ना कितना फ्लोई सा दिख रहा है और लम्स बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए अब हम एक एक करके स्पिनच चीज़ suji balls को डिप करते हैं। स्लरी के साथ बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से कोट करेंगे और अब इसे हम तुरंत ही ब्रेड क्रम्स के साथ भी कोट करेंगे। तो ब्रेड क्रम्स के साथ कोट करने से पहले हाथ को बिल्कुल अच्छे से पोंछ लीजिए, नहीं तो क्या होगा ब्रेड क्रम्स आपके हाथ में स्टिक हो जाएगा और बॉल्स में नहीं लगेगा। तो यहाँ पे मैंने हाथ को बिल्कुल अच्छे से पोंछ लिया है और इस तरीके से हम ब्रेड क्रम्स को चारों ओर लगा देंगे ताकि बॉल्स जो है बिल्कुल अच्छे से कोट हो जाए। स्लरी में डिप करने से क्या होगा, कोटिंग बहुत अच्छी आएगी, ब्रेड क्रम्स अच्छे से स्टिक होगा, इसलिए मैंने इसे पतली सी स्लरी में डिप किया था। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने दूसरा बॉल भी बना के रेडी कर लिया है। बिल्कुल अच्छे से सभी बॉल्स कोट हो गए हैं, आप देख रहे हैं। और इस समय इसे हम कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं जिससे कि अच्छे से फर्म हो जाएगा। उसके बाद जब हम फ्राई करेंगे ना तो ये काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। वैसे आप चाहें तो इन चीज़ बॉल्स को फ्रीज़र में 10 से 15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब बनाना हो तो थॉ करके आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो जब तक हमारे बॉल सेट हो रहे हैं तब तक चलिए पालक का पेस्ट मैंने कैसे बनाया था ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पालक को रफली चॉप कर लिया है, बिल्कुल अच्छे से धो लिया है।
इसे कट करने की ज़रूरत नहीं है और इसे हम डालते हैं गर्म पानी में, क्योंकि इसे हम थोड़ा सा ब्लांच कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। और गर्म पानी में डालकर इसे दो मिनट के लिए हम कुक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है, हल्का सा ही हम इसे कुक करेंगे गर्म पानी में डालकर और दो मिनट बाद इसे हम गर्म पानी से निकाल लेते हैं और तुरंत ही इसे हम ठंडे पानी में डालेंगे। ऐसा करने से क्या होता है कि पालक में जो एक्स्ट्रा कुकिंग है वो रुक जाती है और पालक का रंग जो है हरा भरा रहता है। तो ठंडे पानी में डालने के बाद अब चलिए इसे हम ग्राइंड करते हैं। तो ग्राइंड करने के लिए पालक के पत्तों को डालते हैं जार में, साथ में इसमें हम डालेंगे अदरक और हरी मिर्च और बस बगैर पानी डाले हुए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सा प्यूरी बन के रेडी हो गया है। बस यही प्यूरी का इस्तेमाल हम सूजी बॉल्स बनाने में करेंगे। तो आधा घंटा हो गया है और यहाँ पर मैंने तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है फ्राई करने के लिए और अब हम एक एक करके चीज़ बॉल्स को डालते हैं गरम तेल में। ध्यान रहे कि यहाँ पे तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो अंदर से जो बॉल्स हैं वो कच्चे रहेंगे और ऊपर से बहुत जल्दी लाल हो जाएंगे। और वैसे तो मैंने इन चीज़ बॉल्स को सिर्फ फ्रिज में आधे घंटे ही रखा था, आप चाहें तो इसे छः से सात घंटे भी फ्रिज में रख सकते हैं और जब फ्राई करना हो तो फ्राई कर सकते हैं। और इस तरीके से हम उलट पलट के फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए। वैसे इन बॉल्स को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में बहुत ही जल्दी ये फ्राई हो जाते हैं। और आप देख रहे हैं एक भी चीज़ बॉल्स फटा नहीं है। अगर आप अच्छे से कोटिंग करेंगे ना तो ये चीज़ बॉल्स कभी भी नहीं फटेंगे। ये बॉल्स देखने में जितने अच्छे लगते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। ऊपर से काफ़ी क्रंची और अंदर से माउथ मेल्टिंग और काफ़ी चीज़ी होता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने पहला बैच बना के रेडी कर लिया है और इसे अब हम टिश्यू पेपर पे निकालते हैं और बहुत ही क्रंची बना है। ये देखिए आवाज़ से ही आपको लग रहा होगा कितना क्रंची बना है। और चलिए एक मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ। और ये देखिए अंदर जो चीज़ है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो गई है, काफ़ी चीज़ी और टेस्टी बना है। और खाकर तो कोई भी नहीं कहेगा कि ये इतनी सिंपल सी रेसिपी है, सिर्फ सूजी से बनी है। और चलिए अब इसे सर्व करने के लिए एक बढ़िया सी डिप बनाते हैं, वो भी फटाफट से। तो यहाँ पे मैंने लिया है तीन टेबलस्पून मायोनीज़ और इसमें हम डालेंगे सेजवान सॉस। वैसे तो मैंने यहाँ पे सिर्फ एक चम्मच सेजवान सॉस ऐड किया है, आप जितना ज़्यादा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। बस मायोनीज़ और सेजवान सॉस को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी सेजवान डिप बन के रेडी हो गई है, जो कि मिलती है आपको हर रेस्टोरेंट में। तो बन गया है ना बहुत ही टेस्टी इंस्टेंट वे में डिप, जिसे हम स्पिनच सूजी बॉल्स के साथ सर्व करेंगे तो ये खाने में और भी टेस्टी लगेगा। मेरे यहाँ तो ये नाश्ता सबका फेवरेट हो गया है और बनने के बाद तो इतनी जल्दी ख़त्म हो गया कि पता ही नहीं चला। आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो फ्रेंड्स कैसी लगी रेसिपी, वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। और इससे पहले मैंने सूजी और मटर से बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनाया था, वो भी कम तेल का इस्तेमाल करके, तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।